आज क्या है, मेरे पास जोमेटो का ऑर्डर था कि मुझे मिर्च की सब्ज़ी बनानी है, सिंपल लेकिन टेस्टी। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, कुछ ट्रिक और टिप्स भी जानेंगे। हरी मिर्च की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हरी मिर्च ली है, थोड़ी मोटी साइज़ की आती है, आप वो भी ले सकते हो या ऐसी वाली ज़्यादा डार्क कलर की लाइट ग्रीन ऐसी आती है, आप वो हरी मिर्च भी ले सकते हो। अगर आपकी हरी मिर्च ज़्यादा स्पाइसी है तो उन्हें नमक के पानी में डाल दीजिएगा, उनका जो तीखापन है वो कम हो जाएगा। और सारी हरी मिर्च को अपन छोटी छोटी साइज़ में कट कर लेंगे। थोड़ा सा बंच मैं एक मिक्सी के जार में ऐड कर रही हूँ हरी मिर्च का और अदरक ऐड करेंगे और इन्हें ग्राइंड कर लेंगे और पेस्ट बना लेंगे। गैस ऑन करके एक बर्तन लीजिएगा और इसमें अपन तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें अपन तेज पत्ते ऐड करेंगे, जीरा और नीम के पत्ते और साबुत काली मिर्च, सौंफ, साबुत धनिया थोड़ा सा आप मसल कर भी ऐड कर सकते हो और काली मिर्च का थोड़ा सा आप पाउडर भी ऐड कर सकते हो। और सारी हरी मिर्च इसमें ऐड कर देंगे। पहले आपको हरी मिर्च ऐड करना है। पहले एक दो मिनट इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। मुझे साबुत धनिया थोड़े से मसाले कम लग रहे हैं तो साबुत धनिया थोड़ी सी सौंफ मैं और ऐड कर रही हूँ। थोड़े इसमें अपन मसाले ऐड करेंगे ना तो ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। मैंने एक नींबू लिया है, बड़ी साइज़ का नींबू लिया है। इससे क्या है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है हरी मिर्च। ये ज़्यादा खट्टे नहीं होते और उन्हें ऐसे अपन छोटी छोटी साइज़ में कट कर लेंगे। बिना छिलके उतारे ही आपको कट करना है। हरी मिर्च भी हल्की सी फ्राई हो चुकी है। जो अपन ने लेमन कट किया है वो सारे के सारे इसमें ऐड कर देंगे। लेमन की जगह आप दही भी ऐड कर सकते हो, लेकिन वो दही वाले हरी मिर्च हो जाएंगे। लेकिन ये जोमेटो के ऑर्डर पर जा रहे हैं मेरे, जैसे हलवाई बनाते हैं उसी ट्रिक्स में आपको बता रही हूँ, वही प्रॉपर ट्रिक है। हरी मिर्च में लेमन मिक्स कर लेने के बाद इसमें अब अपन और मसाले ऐड करेंगे। रेड चिली पाउडर ऐड करना है, टर्मरिक पाउडर एक चम्मच और थोड़ी सी स्पाइसी, क्योंकि जो मैंने हरी मिर्च ली है वो थोड़ी सी भी स्पाइसी नहीं है तो मैं इसे थोड़ी सी स्पाइसी करूँगी। और एक बार पहले मिक्स कर लेंगे। पानी वगैरह अभी आपको ऐड नहीं करना है, एक बार मिक्स कर लेना है। मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें अपन पानी ऐड करेंगे। इससे क्या है रेड चिली पाउडर जलेगा नहीं। दो चम्मच पिसा हुआ साबुत धनिया ऐड करेंगे। ये क्या करेगा, ग्रेवी भी बना देगा और जो अपन ने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है उसका तीखापन भी कम कर देगा। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और मिक्स करके इन्हें पका लेंगे। लेकिन जब तक पके ऐसे आपको बीच में नहीं छोड़ना है, बीच बीच में ऐसे स्टार करते रहना है, क्योंकि बार बार पैन दे के चिपकेगा। इसमें अपन ने पानी वगैरह तो ज़्यादा ऐड नहीं किया है तो मसाला जल भी सकता है, इसलिए आपको बीच बीच में स्टार करते रहना है। जब अपनी हरी मिर्च वगैरह पक जाए तब लास्ट में इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी। और मैंने क्या किया है, कच्चा नारियल था उसे मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है, वो इसमें ऐड कर रही हूँ मैं।
अगर आपके पास कोकोनट पाउडर हो आप वो भी ऐड कर सकते हो, चार पाँच चम्मच है। और उसे मिक्स करते ही नीचे से अपन गैस बंद कर देंगे। अपनी हरी मिर्च बनकर तैयार हो चुकी है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा।